पित की तली में जमी पत्री को खत्म करते हैं ये उपाए पित की पत्री के लिए उपाए पित में पत्री का बनना एक भैंकर पीडा दायक रोग है पित में कॉलेस्टॉनल और पिग्मेमिंट नामत दो तरह की बनती है लेकिन लगभग 80% पत्री कॉलेस्टॉनल से ही बनती हैं पित लिवा में बनता है और इसका भंडारन गॉल ब्लेडर में होता है यह पित फैट युक्त हो जिनको पचाने में मदद करता है लेकिन जब पित में कॉलेस्टॉनल और बिलरुबिन की मात्रा ज्यादा हो जाती है तो पत्री का निर्मान होता है पित की पत्री को घरेलू उपचार के माध्यमा से ठीक किया जा सकता है सेब का रस और सेब साइडर सिरका बेशक सेब डॉक्टर को दूर रखने में मदद करता है इसलिए एक ग्लास सेब के रस में सेब साइडर सिरका का एक बड़ा चमच मिल कर नियमित रूप दिन में एक बार सेविन करना चाहिए सेव में मीलिक ऐसेड होता है जो पित पत्री नर्मी में सहायता करता है और सिरका पत्थर के कारण कॉलेस्ट्रॉल बनाने से लीव को रोकता है यह एक पित की पत्री के हमले के दौरान दर्थ को काम करने एक त्वेरत पाए हैं नाशपती नाशपती पित की पत्री के लिए बोहत फाइदे मंद होती है अमेरिका मेजिकल आसोसीएशन के अनुसार लगभग 80 प्रतिशठ पित में पत्री कोलेस्टरॉल के बनने से होती है नाशपाती में पैक्टिं होता है पत्थरों को आसानी से फ्लश आउट के लिए कॉलेस्टरॉल से भरे पित पत्री को बांधता है चुकंदर खीरा और गाज़ का रस पिताशे की तेली को साफ और मजबूत करने और लीव की सफाई के लिए चुकंदर का रस, ककडी का रस और गाज़ के रस को बराबर मात्रा में मिलाए यह संयोजन आपको पेट और खून की सफाई में भी मदद करता है खीरे में मौजूद उच पानी सामगरी और गाज़ में विटमिन सी की उच और मात्रा मूत्राशे से विशाक्त पदार्थों को बाहर निकालती है सिंगपर्नी सिंगपर्नी के पत्ते लिवर का समर्थन मूत्राशे के कामकाज में सहायता पितुत सर्जन को बढ़ावा और विशाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करते हैं एक कप पानी में एक बड़ा चम अचा सिंपर्णी के पत्तों को मिलाए फिर इसे अफशोशित करने के लिए पांच मिनिट के लिए रख दें अब इसमें एक चम मोच शहद मिलाए मधुने रोगियों को इस उपचार से बचना चाहिए पुदीना पुदीने में टेर पे नामत प्राक्रतिक तत्वर होता है जो पित से पत्तरी को घुलाने के लिए जाना जाता है यह पित प्रवाह और अन्य पाच्छक रस को तेज़ित करता है इसलिए यह पाच्छन में भी सहायक होता है पित की पत्री के लिए घरेलू उपाई के रूप में पुदीने की चाय का इस्तमाल करें इसब गुल एक उच्चा फाइबर आहार पित ताशेकी तली की पत्री के इलाज के लिए बहुत आवश्यक है इस अपको और घुलन शील फाइबर का एच्छात स्त्रोत होने के कारण पितमे कॉलेस्ट्रॉल को बांधता है और पत्री के गठन को रोकने में मदद करता है। आप इसे अपने अन्यों फाइबर युक भोजन के साथ या रात को बिस्तरा पर जाने से पहले एक ग्लास पानी के साथ ले सकते हैं, नीम्बू का रस नीम्बू का रस प्रकृतिक रूप से अमलिय होने के कारण यह सरके की तरह कार्य करता है और लीवा में कॉलेस्ट्रॉल को बनने से रोकता है, हर रोज खाली पेच्छार नीम्बू का रस ले, इस प्रक्रिया को एक हफ़ते तक अपन इससे पत्री की समस्या आसानी से दूर हो सकती है, लाल शिमला मिर्च 2013 में हुए एक अध्यन के अनुसार, शरीर में भरपूर मात्रा में विटमिन सी पत्री की समस्या काम करता है, एक लाल शिमला मिर्च में लगभग 95 मिली ग्राम विटमिन सी होता है, यहां मात्रा पत्री को रोकने के लिए काफी होती है इसलिए अपने आहार में शिमला मिर्च को शामिल करें वाइन शूद करताओं ने पाया कि आधा ग्लास वाइन पित की पत्री के हमलों को लगभग 40 प्रतिशत तक कम कर सकता है इसलिए wine की एक glass को अपनी दिंचरिया में श्मिल करें इस से ज्यादा नहीं साबुत अनाज पानी में घुलंचिल फाइबर यूक्त खाद्य पदार्थों जैसे साबुत अनाज और अन्य अनाज को अपने आहार में भरपूर मातरा में शामिल करें पाइबर, कॉलेस्टेरॉल और ट्राइग्लिसराइट के स्थर को कम कर स्वाभवे ग्रूप से पत्री को बनने से रोकने में मदद करते हैं